ग्रामीण स्तर पर जितनी तरह के पेशे प्रचलित हों, जिनमें विविध व्यापारों के उपकरण एवं तकनीकी शामिल हैं, को पाठ्यचर्या में जगह मिलनी चाहिए। एक ग्रामीण स्तर का विज्ञान आंदोलन शुरू किया जा सकता है, जिसमें प्रखंड या पंचायत स्तर पर विविध विज्ञान कार्यक्रम जैसे विज्ञान प्रदर्शनी, विज्ञान कैंप आदि आयोजित किए जा सकते हैं। ग्रामीण प्रौद्योगिकी से संबंधित प्रदर्शनी भी लगाई जा सकती है। राज्य स्तरीय शिक्षा विभाग अपनी एजेंसी जैसे बीआरसी और सीआरसी और यदि एनजीओ का साथ संभव हो तो उनके साथ मिलकर ग्रामीण बच्चों के लिए छुट्टी के दिनों में विज्ञान शिविर आयोजित कर सकते हैं। इसी तरह ग्रामीण रेडियो स्टेशन ग्रामीण बच्चों को रेडियो विज्ञान कार्यक्रम में भाग लेने का अवसर दे सकता है। ऐसे प्रयास किए जाने चाहिए जो विज्ञान शिक्षा को उन बच्चों, विद्यार्थियों के लिए भी संभव बना सके जो किसी कारणवश स्कूल नहीं आ पाते। ग्रामीण रेडियो विज्ञान कार्यक्रम आंशिक स्तर पर ही सही इस उद्देश्य को प्राप्त कर सकते हैं। शून्य ग्रामीण स्कूलों के बच्चे विज्ञान की पढ़ाई दसवीं तक मातृभाषा, स्थानीय भाषा में ही करते हैं। अधिकांश जगहों पर दस जोड़ दो के स्तर पर विज्ञान शिक्षण का कार्य अंग्रेजी माध्यम में ही होता है। ये विद्यार्थी पाठ्य पुस्तकों, शिक्षकों, संदर्भ ग्रंथों आदि के अभाव से जूझते हैं, जो इनके द्वारा झेली जाने वाली समस्याओं में से महज कुछ है। ये ग्रामीण बच्चों के घाटे की स्थिति होती है। ग्रामीण बच्चे अंग्रेजी में दक्षता प्राप्त कर सकें, इसलिए विशेष अतिरिक्त प्रयास किए जाने जरूरी हैं। साथ ही जोड़ टू के स्तर पर विज्ञान की पढ़ाई स्थानीय भाषा में हो इसका प्रयास होना चाहिए, लेकिन इसके साथ उन संसाधनों को उपलब्ध कराना जरूरी है जो उक्त प्रयास को सफल बना सकें। विज्ञान में रोजगार और शिक्षण संबंधी सूचनाओं के मामले में ग्रामीण बच्चों को जानकारी नहीं होती है। प्रत्येक पंचायत में सहायता केंद्र खोले जा सकते हैं जो बच्चों को इस बाबत सूचना प्रदान करें। विज्ञान की प्रतियोगिता परीक्षाओं के मामले में भी ग्रामीण बच्चों की सहायता के लिए इसी प्रकार के केंद्र शुरू किए जा सकते हैं। जेंडर और विज्ञान शिक्षा जेंडर एंड साइंस एजुकेशन अध्ययनों से ज्ञात हुआ है कि एक ही कक्षा में होने के बावजूद लड़कियों को लड़कों की अपेक्षा अलग तरह की विज्ञान की शिक्षा दी जाती है। दूसरों की तरह विज्ञान की पाठ्य पुस्तकें व शिक्षक भी जेंडर जनित पूर्वाग्रहों से ग्रस्त होते हैं। विज्ञान शिक्षक के मन में भी जेंडर की प्रचलित छवि जड़ जमाए होती है।